आपके जीवन में सबसे प्रभावशाली व्यक्ति। आप जैसा महसूस करते हैं, वैसा ही आप बेचते हैं। How to master the art of selling में टॉम हॉपकिंस कहते हैं, सकारात्मक भावनाएँ बिक्री को प्रेरित करती हैं, नकारात्मक भावनाएँ बिक्री को नष्ट कर देती हैं। हर सेल्सपर्सन को सहज रूप से पता होता है कि यह सत्य है क्योंकि आपकी भावनाएँ न केवल आपके कार्यों और कौशल को प्रभावित करती हैं, बल्कि वे आपके संभावित ग्राहक या ग्राहक की भावनाओं को भी प्रभावित करती हैं। बिक्री एक भावनात्मक व्यवसाय है, लेकिन सभी भावनाएँ बिक्री प्रक्रिया में मदद नहीं करती। वाणिज्यिक जिंगल दावा करता है, कोक के साथ चीजें बेहतर होती हैं, कुछ भावनाओं के साथ बिक्री बेहतर होती है, जबकि अन्य भावनाएँ एक कठिन काम को लगभग असंभव बना देती हैं। दस सबसे वांछनीय और दस सबसे अवांछनीय भावनाएँ। मैंने हजारों सेल्सपर्सनों से पूछा कि वे कौन सी दस भावनाएँ महसूस करते हैं जो बिक्री में सबसे अधिक सहायक होती हैं और कौन सी दस सबसे हानिकारक होती हैं जिनसे वे सबसे अधिक बचना चाहते हैं। उनके उत्तर बहुत स्थिर थे। दस सबसे वांछनीय भावनाएँ। दोस्ताना व्यवहार और लोगों को पसंद करना। उत्पाद के प्रति उत्साह। उच्च ऊर्जा स्तर। जो वे करते हैं उसका आनंद लेना। आत्मविश्वास, आशावाद। नियंत्रण में होने का एहसास। आराम से सतर्कता और एकाग्रता। लोगों की मदद करने और सेवा प्रदान करने की इच्छा, दृढ़ता, सफलता और उत्कृष्टता के लिए आंतरिक इच्छा, प्रतिक्रिया, आलोचना और नई जानकारी के प्रति खुलेपन और असंरक्षित दृष्टिकोण। दस सबसे अवांछनीय भावनाएँ। अनमित्रता और चिड़चिड़ापन। निराशा और गुस्सा, उदासी या अवसाद। चिंता, तनाव और चिंता। दबाव में महसूस करना। नियंत्रण में न होने का एहसास। हड़बड़ी, विचलित महसूस करना। आत्मविश्वास, अति आत्मविश्वास। अपने या उत्पाद के बारे में निराशावादी होना। सकारात्मक भावनाओं के प्रभाव। सेल्सपर्सन मानते हैं कि सकारात्मक भावनाओं के ये प्रभाव होते हैं। सेल्सपर्सन में अपने कौशल और ज्ञान का उपयोग करने के लिए तत्परता उत्पन्न करना। ग्राहक में आराम, विश्वास, सेल्सपर्सन के प्रति विश्वास और उत्पाद के प्रति उत्साह की भावनाओं का निर्माण करना।